तो दोस्तों, अब Tata Steel जल्द ही बना सकती है हाइपरलूप के लिए एक काफ़ी अहम हिस्सा जो कि है hyperloop tubes. तो पूरी जानकारी जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। हाल ही में रिचर्ड ब्रांसन की कंपनी Virgin Hyperloop ने रिसेंटली अपने ह्यूमन ट्रायल्स पूरे किए थे हाइपरलूप में और इसके साथ ही वो बन चुकी है world's first passenger riding company on hyperloop. तो अब यहाँ पर Tata Steel Europe और साउथ कोरिया की कंपनी POSCO के बीच कोलैबोरेशन हो चुका है, जिसके चलते वो यहाँ पर एक काफ़ी हाई स्टील ग्रेड यहाँ पर मैन्युफैक्चर करेंगे फॉर हाइपरलूप। बता दें कि इस टाइप के स्टील को मैन्युफैक्चर करने के लिए यहाँ पर अब तक कंपनी द्वारा कोई टाइमलाइन डिस्क्लोज नहीं किया गया है। तो एक बार इस टाइप के हाई क्वालिटी स्टील ग्रेड के टेस्टिंग और सक्सेसफुली ऑपरेशनल हो जाने के बाद इसे मास स्केल प्रोडक्शन में ला दिया जाएगा, जिसके चलते इसे Virgin Hyperloop यूज़ करेगी। और फिर यहाँ पर जो ह्यूमन और कार्गो ट्रांसपोर्टेशन होता है करंटली, तो आने वाले समय में इसकी स्पीड साउंड की स्पीड हो जाएगी, जिसके चलते हम साउंड की स्पीड से ट्रैवलिंग कर पाएंगे एक शहर से दूसरे शहर के बीच। और इस टाइप के ट्रांसपोर्टेशन का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि क्योंकि यहाँ पर वैक्यूम एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाता है तो यहाँ पर फ्रिक्शन ना के बराबर हो जाता है, जिसके चलते जो हमारी स्पीड है वो साउंड के बराबर हो जाती है। और अगर हम इसमें फ्यूचर में और भी थोड़ी रिसर्च करें तो हम पाँच हज़ार किलोमीटर पर आवर की स्पीड को भी टच कर सकते हैं, जिसके चलते हम कार्गो को इतनी तेज़ी से एक प्लेस से दूसरे प्लेस में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और कई लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन चाइना खुद इस टाइप के ट्रेन्स को डेवलप करने में लगा हुआ है, जहां पर इन टाइप के ट्रेन्स की जो स्पीड होगी वो है more than five thousand kilometres per hour की। तो बात करें यहाँ पर Tata Steel Europe की, तो आपको पता ही होगा कि ये जो इंडिया Tata Steel है उसका ही एक पार्ट है। और यहाँ पर POSCO जो कि world's fifth biggest steel maker है, उनके साथ मिलकर कोलैबोरेशन करके एक हाई क्वालिटी स्टील डेवलप किया जाएगा, जिसके चलते यहाँ पर ह्यूज वैक्यूम ट्यूब्स बनाए जाएंगे जो कि Hyperloop transportation में यूज़ किए जाएंगे और इसके लिए काफ़ी कम एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। बता दें कि यहाँ पर POSCO पिछले दस सालों से हाइपरलूप रिलेटेड रिसर्च में लगा हुआ है और जिस तरह से यहाँ पर एक के बाद एक सक्सेसफुल ट्रायल्स किए जा रहे हैं, तो हमें उम्मीद है कि जल्द ही इस टाइप की टेक्नोलॉजी आने वाले समय में देखने को मिल सकती है। इसके साथ ही इंडिया में भी आपने देखा होगा कि हाइपरलूप कॉरिडोर्स प्रपोज किए गए थे, जहां पर मुंबई पुणे हाइपरलूप जो कि अभी तो फिलहाल डिले हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा इसे होल्ड पर डाल दिया गया है। इसके साथ ही लेकिन और भी एक और नया कॉरिडोर जो कि Bengaluru to Bengaluru city centre है, उसकी उम्मीद हम लगा सकते हैं कि आने वाले समय में by the year twenty twenty eight हम यहाँ पर एक Hyperloop transportation को ऑपरेशनल देख पाएँ। So this was all about hyperloop transportation system. आपकी क्या राय है इस हाई क्वालिटी स्टील ग्रेड के बारे में? Let me know in comments below. So that's it guys, hope you enjoyed this video. मिलेंगे दोबारा एक न्यू फ्रेश वीडियो के साथ। Till then good bye and take care.